दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं कोविड हेल्थ असिस्टेंट, कोविड स्वास्थ्य सहायक। तो वित्त सचिव अखिल अरोड़ा जी से जो वार्ता हुई है और उस वार्ता के बाद जो निकल कर के आया है कोविड हेल्थ असिस्टेंट के लिए, उसके बारे में चर्चा करना चाहेंगे कि क्या कुछ सरकार की तरफ से पहल की गई। जो प्रतिनिधिमंडल ने मुलाकात की वित्त सचिव श्रीमान अखिल अरोड़ा साहब से, और उस अखिल अरोड़ा जी से बातचीत के बाद जो कुछ सामने निकल के आया है वो बताने वाले हैं। सीधे सीधे स्पष्ट शब्दों में मैं कहूँ तो मेरी नज़र में टोटली लॉलीपॉप है, चूसने वाला और प्लास्टिक वाला है, जिसमें स्वाद भी नहीं आने वाला किस तरीके का। ये इस तरीके की हरकत सरकार ने की है। पूरा अपडेट क्या है समझा देते हैं। पायलट मनोज भांबू को आप जानते होंगे, अच्छे तरीके से परिचित हैं, छोटे पायलट के नाम से विख्यात हैं और आंदोलन का चेहरा रहे हैं। तो इन्होंने यहाँ पर देखिए सीएचए प्रतिनिधिमंडल की प्रमुख सचिव जो अखिल अरोड़ा जी से मुलाकात हुई है और वो मुलाकात है ख़त्म हो चुकी है आपसे एक डेढ़ घंटे पहले ही। फैसला क्या हुआ है वो यहाँ पर देखिए, एक कॉन्ट्रैक्चुअल भर्ती निकाली जाएगी जिसमें सीएचए को ही शामिल किया जाएगा। संख्या कितनी होगी यह नहीं बताया गया, यानी कॉन्ट्रैक्चुअल कॉन्ट्रैक्ट पर संविदा पर भर्ती निकाली जाएगी, ठीक है। यानी कि अब फ़िलहाल आप लोगों को अगर जो कुछ आपका पहले जो जिस तरीके का जॉब था वैसा नहीं रहने वाला, एक कॉन्ट्रैक्चुअल भर्ती निकाली जाएगी, वापस से एक प्रक्रिया का हिस्सा बनना होगा, ये पहली बात है। और उसमें सी एच ए को शामिल किया जाएगा, ऐसा मुझे नहीं लगता कि कानूनी रूप से सही होगा। पहली बात, कानूनी पेच भी हैं अगर सिर्फ और सिर्फ सी एच ए को ही इसमें शामिल किया जाता है तो। जिन्होंने यू टी बी में काम किया कोरोना के टाइम पे वैसे काम किया, वो लोग कहाँ जाएंगे अगर सिर्फ और सिर्फ सी एच ए को ही इसमें अगर इस तरीके से वो किया जाएगा तो। पहली बात तो ये है। इसके बाद दूसरी बात आती है कि भर्तियाँ कितनी होंगी। इस मान लीजिए कॉन्ट्रैक्ट पर भर्तियाँ निकाल भी दी तो वो कितनी होंगी, ये संख्या भी सरकार के द्वारा या जो श्रीमान अखिल अरोड़ा जी हैं इनके द्वारा नहीं बताई गई है। तो पहला पॉइंट में भी भ्रमित करने वाली चीज़ें हैं, किस तरीके से होगा, क्या होगा, कैसे होगा, नहीं पता। दूसरा है बचे हुए सी एच ए को भविष्य की भर्तियों में बोनस दिया जाएगा। देखिए आप, बोनस की बात यहाँ पे की गई है और इन्होंने कहा है कि जो बच जाएंगे, एक कॉन्ट्रैक्चुअल भर्ती के बाद जब बच जाएंगे तो उनको जो सी एच ए बच गए, तो इसका मतलब ये है कि कॉन्ट्रैक्चुअल भर्ती लगभग आप लोग मान के चलिए 18 से बीस हज़ार के आसपास संख्या है कोविड हेल्थ असिस्टेंट की, ठीक है। अट्ठाईस हज़ार नहीं है, आज सच बता ही देते हैं आप लोगों को कि 18 से बीस हज़ार के आसपास की संख्या है। अब 18 से बीस हज़ार तो आपको पता ही है कॉन्ट्रैक्चुअल भर्तियां नहीं होंगी पहली दफ़ा। तो दूसरी बात यहाँ पर है कि सी एच ए अभ्यर्थियों को है बोनस दिए दिया जाएगा। बोनस किन भर्तियों में दिया जाएगा? परमानेंट में दिया जाएगा, तो परमानेंट में किस बेस पर दिया जाएगा, ठीक है। मान लीजिए एक पहली समझने की बात यहाँ पर ये है, मान लीजिए पहले कोई कॉन्ट्रैक्चुअल में लग गया, ठीक है, कोई सी बी सी एच ए लग गया, यानी कि दस हज़ार सी एच ए मान ले कॉन्ट्रैक्चुअल में लग गए, बाकी जो बच गए इनको किन भर्तियों में बोनस दिया जाएगा? परमानेंट में दे दिया तो ये दस हज़ार लोग तो ये भी सी एच ए ही थे, ये क्या मांग नहीं करेंगे? ठीक है, ये समझने की बात है। तो टोटली अगर हम बात करें सीधे स्पष्ट शब्दों में तो एक तरीके से ये सरकार ने दो लॉलीपॉप्स दिए हैं, और भी इसमें शामिल हो सकते हैं। अभी ये सारे के सारे जो प्रतिनिधि थे उनकी बातचीत के बाद क्या कुछ हुआ है वो आना बाकी है। ये मनोज पायलट जो हैं उनके द्वारा दी गई जानकारी, ट्वीट उन्होंने किया था। तो एक तरीके से कहने का मतलब ये है कि वही जो रवि चावला डेढ़ दो महीने पहले से कह रहे थे कि आधों को हम एक बार में शामिल कर देंगे, आधों को एक बार में कर देंगे, इस तरीके से कर देंगे, तो कुल मिलाकर बात वही है। देखिए, बोनस जो अंक दिया जाता है वो एक साल के अनुभव पर दिया जाता है, ठीक है। मान लीजिए अब अगले महीने ही सी एच ओ की भर्ती आ जाए या फिर स्टाफ नर्स की भर्ती आ जाए, तो किस आधार पर आप लोग बोनस देंगे? सबसे पहली बात, कानूनी रूप से भी कोई चीज़ें सही होनी चाहिए, ये भी सरकार को देखना होगा। तो टोटली बात ये है दोस्तों, ये दो पॉइंट जो इन्होंने बताए हैं इनमें स्थिरता नहीं है, किस तरीके से क्या होगा ये तो जब प्रतिनिधि या तो सामने आकर के बताएं सबके सब, ये ट्वीट करने से समझ में नहीं आएगा किस तरीके से क्या होगा। दोनों ही जो ऐसी चीज़ें हैं जो कानूनी रूप से मुझे लगता है कि फंसने वाली हैं। कितनी भर्तियां होंगी, अगर सी एच ए कॉन्ट्रैक्चुअल भर्ती में लग गए तो बाकी की भर्तियों में बोनस, किन भर्तियों में बोनस दिया जाएगा, ये भी यहाँ पर तय नहीं किया गया है। कुल मिलाकर बात ये है, लॉलीपॉप है और बस इतना ही कहूँगा। देखते हैं बाकी रवि चावला का स्टेटमेंट का भी हमें इंतज़ार है कि वो कुछ क्या कुछ कहने वाले हैं इस बारे में, तभी पता चलेगा। बाकी इनके द्वारा भी दी गई जानकारी ऑथेंटिक है, ये भी प्रतिनिधिमंडल में शामिल थे। ठीक है दोस्तों, जो भी अपडेट होगा आप लोग तो दिया जाएगा। फिलहाल के लिए इतना ही समझे, एक तरीके से भ्रमित करने वाली चीज़ें। धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।